लेकिन हमारा सत्ता का भूक नहीं है, हमारा भूक इस राज के गरीब गुरुआओं का दुख दर्द को खतम करने का है, लेकिन जिसकी नियत मजबूत हो और नियत में सच्चा ही हो, तो उसका कोई भी बाल नहीं बाका कर सकता है। हमारी नेगी, यह सरकार जारखंडियों की सरकार है, यहा के मूलवासियों की सरकार है हम अभी दिल्ली से चलकर यहाँ आज इस कारिक्रम में आए हैं, हम और आदर्निय गुरुजी दोनों साथ में आए, उनको हमने राची में छोड़ा और हम यहां के लिए आए उनका हाग का भी ऑप्रेशन था थोड़ा उम्र का तकाजा होने के वज़त से वो यहां नहीं आ पाए और हमने उनको बताया कि हम जमसेतपूर जा रहे हैं और कारिकरम के विशय में बताया तो उन्होंने तुरंट कहा क्या आज आठ तारिख है क्या हमको समझ में नहीं आया कि आज भी आज का दिन उनके सीने में किस तरीके से छपा हुआ है और कौन-कौन सी घटना है उनके अंदर इस राज की लड़ाए के वक्त बिता है कौन-कौन सी बाते उनके अंदर है ये आज भी जारखन के डिस्कनरी की तरह हम उनको देख सकते हैं आज जारखन मुक्ति मुर्चा के बारे में बताने की आवज सकता नहीं है अभी हमको यहां पर बैच लगाया गया हमारे बीर सहिद निर्मल महतोजी का फोटो भी लगा हुआ है दो मिनट के लिए तो ऐसा लगा कि मेरे सर पर कोई एक अद्रिश सकती सर पर हाथ फेर रहा मेरा अंदर से दो मिनट के लिए समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये है कौन और ऐसे ही हमारे इस राज में अनेक लोग इस राज के मूलवा से इस राज के आदिवासिव यहां के जल जंगल जमीन और यहां कदिकार की लड़ाई लड़ते लड़ते आपने आपको खुर्बान कर दिया इस कोलहान के इस धर्ती पर कई चौक चौराहे ऐसे हैं जहां अनेकों लोगों ने सहादत दिया है और उनके सहादत पर हम लोग समय समय पर एकत्रिद भी होते हैं आज उनी में से एक ऐसा सक्स जो इस राज के मुलवासी आदिवासी को एक राह दिखाने का प्रयास किया था और उनकी राह पर चलते चलते हम यहां तक पहुचे हैं उनकी सहादत और अंगिनत लोगों का सहादत आदर्निय गुरुजी का मारदर्सन का नतीजा है कि हम आज अलग राज में हैं अलग राज हुए हम लोगों का बीस साल हो गया है लेकिन बीस साल में भी आज हमारी लडाई अपने विकास के लिए अपने हक अधिकार के लिए अपने जल जंगल जमीन के लिए लगातार जा रही है बीस सालों में जिन लोगों ने यहाँ पर सरकार चलाया उन लोगों को ना यहाँ के मूलवासियों को से ना यहाँ के आदिवासियों से कोई लेना देना रहा बीस सालों में इस राज को इन लोगों ने खोकला कर दिया 2019 के चुनाव में हम लोग गड़बंदन के साथ चुनाव लड़े और पूरी ताकत के साथ लोगों को समझाने में काम्याब हुए कि यह 19 साल का सरकार इस राज को खत्म कर देगा इस राज के मुलवासी आदिवासी को वजूद खत्म कर देगा इसलिए सरकार बदलना जरूरी है 2019 के चुनाव में आप लोगों का भरपूरा सिर्वाद मिला कोलान चेतर से तो एकाद लोग ही साथ गड़बंदन दल से बाहर रहे बलकि पूरा का पूरा बिधान सबा सीट आप लोगों ने गड़बंदन दल के लोगों को दिया है सरकार हम लोगों ने बना तो लिया लेकिन बहुत हम लोग गरीब गुरुआ आदिवासी दलीत पिछड़ा लोग किस्मत वाला नहीं होता है सरकार बनने के बाद ही कोरोना जैसा महामारी किसी से छुपा नहीं है दो साल तक अभी भी मेरा हाथ में मूग का पट्टी बंदा हुआ है पकड़ के घूम रहे हैं ऐसा हम लोग को लपेट में लिया कि पूरा राज घर के अंदर लोगों को रहने के लिए मजबूर कर दिया ना हाथ ना बजार ना गाड़ी ना मोटर ना ट्रेन ना हवाजाज कुछ भी नहीं चलता था और जारखन तो ऐसे ही बिचारा रोज कमाओ रोज खाओ वाला लोग यहां पर जादा वास करते हैं उन लोगों के लिए तो और भी यह महामारी एक अभिसाप के जैसा हो जाता है घर पे रहेगा तो भूखा मरेगा बाहर निकलेगा तो बिबारी से मरेगा अजीब इस्तिति बहुत चिंता का विसे था वो दो साल का समय लेकिन आपको याद होगा किस से पहले डबल इंजन की जब सरकार थी जब कोई महामारी नहीं था, कोई आपदा नहीं था, कोई समस्या राज में नहीं था उस समय लोग रासन कार्द लेकर बूखा लोग मरा था लेकिन आज 2019 में इस महामारी में जब पूरा दो साल ना हमारे पास डॉक्टरों की वेबस्था, ना हमारे पास अस्पतालों की पुर्ण वेबस्था, सब तुटा-पुटा हालत में ये बिमारी हमारे बीच में आया, लेकिन सरकार की तत्परता, सरकार का हमारे सभी लोगों का योगदान और इस राज के जन्मानस का योगदान के वज़े से इस दो साल बितने के बाद भी एक भी वेक्ति को हमने भूखा नहीं मरने दिया, और इसमें बड़े पैमाले पर हमारी गरामीन छेतर में रहने वाली हमारी महिला देदी को हम सलाम करते हैं, जिन लोगों ने गाउं में दाल भात योजना चला करके गरामीनों को घर-घर मुफ्ट में खाना खिलाने का काम किया, और उनको अराम से रहने का मौका दिया, और पूरा देश में जब यहाँ इस बिमारी से लोग जानवरों की तरह मर रहे थे, जहाँ पर लोगों को जलाने के लिए लगड़ी खतम हो गई थी, लोगों को दफन करने के लिए जमीन कम पड़ गया था, वहीं यहाँ पर जार्खंड में सांती से इस मामारी का जंग हम लड़ रहे थे, यहीं टाटा कमपनी और यहाँ इर्द गिर्द कई कमपनियां हैं जहाँ से हम लोगों ने बड़े पैमाने में जार्खंड एक ऐसा राज था, पूरा देश में आक्सिजन सप्लाई करने का काम इस राज से हुआ क्या गया था। अब ही हम कल पर सो निती आयोक का मीटिंग में गये थे, देश के लगबग सभी मुखमंत्री यह वहाँ उपस्तित थे। हमने अपनी राज की दसा बताई कि आज देश को आगे बढ़ाने में जार्खंड का कितना महत्व है, अगर जार्खंड से खली संपदा, कोईला, लोहा, यूरेनियम अबरग जाना बंद हो जाए, तो पूरा देश ठप हो जाएगा, पूरा देश अंधकार में चला जाएगा, लेकिन आज देश को चलाने का भागीदारी में तो जार्खंड पंदेश अपना भूमी का निबाता है, लेकिन राज सरकार और यहां के लोगों का सहयोग हम लोगों को बहुत कम मिलता है, आज इस राज में गरीबों की हालत क्या है, यह आप से हम से छुपा नहीं है, हमारे लोग इतने गरीब हैं, खाना पीना तो छोड़िये, सरीर में तन डखने के लिए भी कपड़ा नहीं होता है, आज सरोजन पेंसन लागू करके इस राज के सभी बृद को हम लोगों ने पेंसन देने का काम किया, सभी बिध्वा महिलाओं को पेंसन देने का काम किया, सभी बिकलांगों को पेंसन देने का काम किया, और तो और जो महिला को पुरूष छोड़ के जाता है एकल महिला को भी पेंसन देने का कानून बनाया ये भारत में पहला ये राज है जहां पर सभी पेंसन सरोजन रूप से दिये जा रहे हैं कोई राज नहीं दे पाता है हम भारत सरकार से आगर अभी किये थे लेकिन भारत सरकार तो बोलता है हमार पास पैसा नहीं लेकिन बड़े-बड़े बेपारियों का पैसा माप करने के लिए उनके पास पैसा है उनको लोन देने के लिए उनके पास पैसा है लेकिन गरीबों को पेंसन देने के लिए आराज देने के लिए इनके पास पैसा नहीं है आज भी हम अपने गरीबी की लड़ाई लड़ रहे हैं कैसे हमारे बाल बच्चे अच्छे से पढ़ेंगे कैसे हमारे डॉक्टर इंजिनियर बनेगा कैसे इनको रोजगार मिलेगा इस विषय पर सरकार लगातार काम कर रही है दो साल तो हुआ हम लोग का कुरोना से बिते हुए और उसके बाद अभी सुखाण की स्थिति अभी जो भी है जो भी आट-दस मैना हम लोग काम कर पाए है इस दोरान हर वो काम हम लोगों ने किया है जो हमारी ग्रामीन अर्स विबस्था को मजबूत करेगा चाहे वो सरोजन पैंसन हो चाहे मुखमंत्री रोजगार सिर्जन हो चाहे बिरसा हरित ग्राम योजना हो चाहे फूलो जानो आसिरबाद योजना हो अने को ऐसी योजना है हमने चालू किया है आप सभी लोगों से आग रहा है रोजगार के आउसर आप लोगों के पास जहां पर सभी आपका बोलता है जमेन CNTSPT में है आपको लोगों नहीं मिलेगा तो हमने तई किया कि बैंक को छोड़ो अब सरकार खुद लोगों देने का काम करेगी और इसको लेकर आज आप लोगों के बीच में हम लोगों आज बहुत तेजी तो नहीं लेकिन हाँ ये धीरे धीरे जरूर अफ़तार पकड़ रहा है और मुझे उमीद है स्वारोजगार के माध्यम से हमारे ग्रामिन छेतर के लोगों का आए बढ़ेगा हर तरीके का आप काम कर सकते हैं होटल चला सकते हैं गाड़ी मोटर भाड़ा में चला सकते हैं सिलाई मसीन का दुकान खोल सकते हैं रेस्टोरेंट खोल सकते हैं नाई का दुकान खोल सकते हैं वेल्डर मशीन का दुकान खोल सकते हैं उसके लिए सरकार आपको साहतारासी उ जोजनाओं को गिंती करना सुरू करें, तो समय भी कम पड़ेगा, लेकिन आज मैं ये आप लोगों के से कहने के लिए आया हूँ, कि अब जिस तरीके से राज हम लोगों ने लड़ के लिया है, तो इस राज को सवारने का भी जिम्माब हम लोगों को अपने हाथ मे लेना करेंगा, आज एन के इन परकारें, राजदितिक दुस्मन सरकार को हिलाने डुलाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन जिसकी नियत मजबूत हो, और नियत में सच्चा ही हो, तो उसका कोई भी बाल नहीं बाका कर सकता है, हम इस उद्देश के साथ चलते हैं, और आज आपके बीच में ये सरकार हमारी नहीं, ये सरकार जारखंडियों की सरकार है, यहां के मुलवासियों की सरकार है, यहां के आदिवासियों की सरकार है, एक एक करके आज हम अपने सहीदों के सपनों को सकार करने जा रहे हैं, आज हमारे राज में नौजवाद लिखने में भी कमजोर नहीं है आज हम लोगोंने 32 साल के बाद किरसी पदादी कारियों का नियुक्ति किया आज साथ भी से दसवी जेपीएसी का परिच्छा जहां ही लोग हजार हजार दिन में करता था हम लोग धाइसो दिन में करके नौकली दे करके लोगों को तैनात कर द किया जिसमें कोई बीडियो कोई सीयो कोई इंस्पेक्टर बन करके हमारे राज में सेवा दे रहा है और आपको सुनकर आश्यर होगा जिसमें 32-35 बच्चे ऐसे निकले जो बी-पी-एल परिवार के बच्चे थे सेवी का सहाई का ऐसा इनके बच्चे लोगों ने आज ये पीएसी निकाला है ये कितनी गौरब की बात है आज हमारे यहां गड़ी भी इतनी है कि हमारे अच्छे खासे बच्चे लोग पैसे का बाव में ये पीएसी का फॉम नहीं भर सकते थे साथ सो आठ सो रुपिया फॉम का दाम हुआ करता था पूर्व अरति सरकार में अगर दो लाग बच्चा फॉम भरता था तो इस बार हम लोग के समय में 4,5,000,000 बच्चों ने फोम भरने का काम किया है और वो क्यों? क्योंकि हम लोगों ने फोम का दाम 100 रुपिया और 50 रुपिया कर दिया किसमत अजमान और जिसको जिसको अजमाना है अभी बड़े पैमाने पे और भी वेकंसी निकलेगे पुलिस की बहाली, सिच्छक की बहाली, हमारा छेत्रिय भासा, जो हम लोग का है, उसका भी बहाली निकलने वाला है, आप सब लोग भी तैयारी करना सुरू कर दें, अपने बच्चों को तैयार करने के लिए उनको कहें, कि आप लोग भी अपना किस्मत अजमाएं, नहीं तो सुरूजगार का रास्ता तो है ही आपके पास, तो कहीं ऐसी चीज़े हैं, आज ये सहीद दिवस, ये बलिदान दिवस, हम लोगों के लिए एक प्रेड़ा है, आज इनी के मार्दर्सन में, और इनी के सोच बिचार के साथ, अपनी हर कदम को हम अजबूती से रखते हैं, आज नितिक हालातों में, हाज सत्ता के भूखे इस तरीके से लोग घूम रहे हैं, कि किसी तरीके से एनकिन परकारिन सत्ता में आये, लेकिन हमारा सत्ता का भूख भूख नहीं है, हमारा भूख इस राज के ग़रीब गुरुआओं का दुखदर्द को खतम करने का है और आज इसी का परिणाम है कि आज हम लोगों ने गरीबों को धोती साड़ी योजना दिया है दस रुपिया में साल में दो बार दोती साड़ी मिल रहा है पैंसन मिल रहा है हम लोग आते हैं 15 लाख हम लोगों ने पैंसन रासनकाड उपलब्द कराया है जो पूरा का पूरा राज सरकार अपने खाते में अपने कंदे पर लेके चल रहा है और तोर इस राज में आप सो यूनिट बिजली भी फिरी देने का हम लोगों ने काम किया और सारी छेतर में जिस तरीके से हम लोग सहर को बढ़ावा दे रहें कॉंक्रीट का जंगल बना रहें और पेड़ काट काट करके बड़ा बड़ा उचा-उचा बिल्डिंग बना रहें हम सहर वासियों के लिए भी बोला है अगर जो भी सहर में रहने वाला लोग है मिनिस्पल कॉर्परेशन में या नगर निगम के अंतरगत उन साब लोगों को एक पेड़ लगाओ और पांच यूनिट बिजली फिरी पाओ ताकि सहर भी हरा बरा रहें नहीं तो दिल्ली जैसा सहर जाके देखिए वहां का पॉलूशन इतना बढ़ गया है कि वहां जो रहेगा उसका समय से पहले मरना तय है उसको टीवी कैंसर होना तय है बहुत बुरा हाल है इसलिए साथी बहुत सारी चीज़े हैं अभी बाते करने के लिए आज इस राज का हजार पांसो नहीं एक लाग तीस हजार करूर रुपया से भी अधिक बगाया विबिन खनन कंपनियों के उपर हमारा निकल रहा है आज हमने भारत सरकार से ये कहा है कि हमारा एक लाग छतीस हजार करूर रुपया दिलवाने में मदद करो यहां के गरीबों को यहां के किसानों को हमें वो पैसे बाटने हैं वो हमें उनको मजबूत बनाना है आज बारिस बहुत कम हुआ है कई जिलों में तो बारिस काता पता नहीं अभी उसका आकलन भी हम लोग करेंगे कहां सुखाड पढ़ रहा है कहां खेती हुआ है लेकिन कमोवेस पहले के तुल्ला में इस बारिस बहुत कम हुआ है और आगे क्या होगा ये भी कोई ठीक ने बहुत लंबे समय तक हम लोगों ने यहाँ पर बड़ा बड़ा डेम तो बना लिया लेकिन खेती के लिए हम लोगों को पानी उपलब नहीं हो पाया इस वर बड़े पैमाने पर हम लोग इस खेती के संदर में कारियोजना बना रहे हैं जो जल्द से जल्द पूरा होकर के खेती तक में पानी पहुँचे ये हम लोगों का ये परियास है आज निसित रूप से हम जारकनवासियों के लिए संकल्प का दिवास है आज का दिन जिस व्यक्ति ने अपनी सहादत दी है उस व्यक्ति के उस समय को याद करें कई ऐसे उनके सहयोगी उनके साथी यहाँ पर हैं जो हरे एक चीजों को उन लोगों ने देखा है और महसूस किया है कि किस जज़बा के साथ किस ताकत के साथ ये लोग अपनी आवाज बुलंद करते थे और राज अलग करने की बात करते थे चलिए राज अलग तो हो गया लेकिन अब इस राज को सवारने के लिए राजनितिक ताकत मजबूत करने की ज़ाव सकता है आज राजनितिक ताकत को कमजोर करने के लिए हमारे बिरोधी एन के इन परकारे नया नया सणेंत रच रहे हैं कभी हिंदू मुस्लिम से किसाई से लड़वा दो कभी आदिवास्ति को गहर आदिवास्ति से लड़वा दो कभी आदिवासी को मातों से लड़वादो यही सब काम कर रहा है हमें उनके भाकावों में में नहीं आना है आज इस राज को अलग करने के लिए सभी वर्गों क्या ताकत इसमें मिला है यहां का आदिवासी, यहां का मुलवासी याका, सिख, इसाय, मुसल्मान, सभी लोगों ने अपना योगदान दिया है आपने इस ताकत तो कंजोर नहीं होने देना है और इन विपश्ट के दुस्वानों को आने वाला समय में भी जब जब हमें राजनितिक ताकत दिखाने का मौका मिलेगा हमें अपनी राजनितिक ताकत को इतना मजबूती से दिखाना पड़ेगा कि दुबारा आप ये लोग सरकार में आने का सपना भी न सोचे 40-42 साल लग गया राज को अलग करने में अंगिनत लोगों का खून बहा इस राज में और इस बेबानों की सरकार को भी हटाने में हमलों को 20 साल लग गया है इसलिए आने वारा समय ये ध्यान रहे इस राज पर वही आद्वी राज करेगा जो इस राज के हित के बारे में बात करेगा या के मूल वासे आदिवासियों की भलाई की बात करेगा तो इसलिए साती हमें अभी और भी कारिकरंबो में जाना है कल हम लोग का एक आदिवासी महत्सों हम लोग गराची में मनाने जा रहे हैं बीस वर्स में पहली बार यहां पर आदिवासी महत्सों मनाये जा रहा है दो दिवसी आदिवासी भहुत सो कायोजिन हम लोगों ने किया है यहाँ हमारे इस संस्क्रीती संबेता को भी हमें देश के पटल पर रखना है आज देश विदेश अगल बगल और देश के अन्य राज जिससे यहाँ के अन्य राजियों में जितने भी आदिवासी समू है उनका भी जमावड़ा कल होगा आप लोग भी आमंत्रित हैं आप लोग भी उस मेले में आने का काम करें और देखें क्योंकि कल विश्व आदिवासी दिवस भी है और उसी सुभावसर पर हम लोग ये आदिवासी दिवस बनाने जा रहे हैं ताकि इस राज की संस्क्रिती सब्यता कितनी मजबूत है इसको हम राष्ट पटल पर हम लोग दिखा सकें करेंगे और उमीद करते हैं कि आने वाला हम अपने इस एक जुटता को और मजबूती परदान करेंगे और यहाँ पर जिस तरीके से अलग राज के लिए अपने हम लोगों ने ताकत दिखाया है उसी तरीके से अपनी राजनितिक ताकत का भी लोहा मनवाएंगे जब भी चु समाप करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद सबको जोहाँ